हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes करके चैनल है, आप चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन जो सुबह यहाँ पे वीडियो आया है इस चैनल के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, वरना शेयर मार्केट में आपको बहुत सारा नुकसान भी यहाँ पे हो सकता है। लिंक इस वीडियो का ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों वापस हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं ADANI ग्रुप के बारे में। एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता ही है कि इसकी जो शुरुआत थी hindenburg ने यहाँ पे की थी। एंड अगर हम लोग कल के दिन की भी अगर हम लोग बात करें तो आपने यहाँ पे चेक किया होगा कि hindenburg का जो ट्विटर हैंडल है वहाँ पे हम लोग को एक और ट्वीट होते हुए देखने को मिला एंड उसमें वापस ADANI का नाम हम लोग को देखने को मिला। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं hindenburg का ये ट्विटर हैंडल है, उसमें उन्होंने ये मतलब तीन पैराग्राफ आपको देखने को मिल जाएंगे एंड नीचे एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़, क्या hindenburg ने वापस कुछ ADANI ग्रुप के ऊपर आरोप लगाया? नहीं। तो hindenburg ने क्या किया है कि आप सभी लोगों को पता है forbes, यस, तो forbes ने यहाँ पे ADANI ग्रुप से रिलेटेड कुछ चीज़ों को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया है एंड forbes ने भी कुछ एलिगेशंस ADANI ग्रुप से रिलेटेड यहाँ पे लगाए हैं एंड वही रीट्वीट या आप बोल सकते हैं ट्वीट उन्होंने यहाँ पे किया है। किसने? hindenburg ने यहाँ पे किया है। तो ये hindenburg की रिसर्च नहीं है, ये forbes की रिसर्च है एंड उसको hindenburg ने ट्वीट करके यहाँ पे सबको पढ़ने के लिए मतलब बोला है कि आप देखो कि यहाँ पे क्या चल रहा है करके। सो आप देख सकते हो ये जो Forbes डॉट कॉम है ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाके ये आप आर्टिकल चाहो तो पढ़ सकते हो। सो ADANI ग्रुप से रिलेटेड उन्होंने किस चीज़ को टारगेट करके बोला है, आप हेडलाइन ही पढ़कर देख सकते हो। GAUTAM ADANI ओल्डर ब्रदर मतलब बड़े भाई, emerge as a family empires की फिक्सर, मतलब जो ADANI ग्रुप से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, राइट, ADANI की अगर हम लोग बड़े भाई की बात करें Vinod Adani, उनके ऊपर forbes ने यहाँ पे कुछ आरोप यहाँ पे लगाए हैं। आप चाहो तो इस आर्टिकल में सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ सकते हैं, बट डोंट वरी, हम लोग उसी से रिलेटेड बातचीत करने वाले हैं कि क्या आरोप उन्होंने यहाँ पे लगाए हैं। मेजरली अगर देखा गया तो जो आरोप लगाए हैं वो इन तीन पैराग्राफ में ही मतलब फिट हो जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि मेजर चीज़ किससे रिलेटेड है, अगेन जो प्रमोटर ने शेयर्स प्लेज किए हैं उसी से रिलेटेड कुछ गड़बड़ी पाई गई है। ये बताया जा रहा है कि कुछ शेयर्स उन्होंने गिरवी रखे हैं, वो किसी को पता ही नहीं है, हिडन है करके। देन जो सारी चीज़ें यहाँ पे प्लेजिंग चलती है, कोई डिस्क्लोजर नहीं है इंडियन एक्सचेंज के ऊपर, ये उन्होंने बोला है, forbes ने बोला है, राइट। एंड उसी के साथ साथ आप देख सकते हो जो Vinod Adani है, राइट, उनको यहाँ पे फिलहाल तो उन्होंने टारगेट यहाँ पे किया है कि कैसे उन्होंने यहाँ पे हेराफेरी की है, उसके बारे में सारी बातें उन्होंने यहाँ पे बताई है। तो डेफिनेटली एग्जैक्टली हुआ क्या है वो आसान भाषा में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि आर्टिकल बहुत बड़ा है एंड ज़्यादा हम लोग डिटेल में नहीं जाएंगे, जितना इंपॉर्टेंट है उतना काफ़ी है। तो इस वक्त की अगर हम लोग बात करें, forbes ने आर्टिकल यहाँ पे लिखा है एंड Vinod Adani जो कि यस GAUTAM ADANI के बड़े भाई है, उनको यहाँ पे टारगेट करके कुछ आरोप उन्होंने यहाँ पे लगाए हैं। अभी ADANI ग्रुप का इससे रिलेटेड क्या स्पष्टीकरण आता है, राइट, वो अभी तक यहाँ पे बाकी है, ठीक है। अभी आप फोकस रख लेना कि मैं क्या बोलने वाला हूँ। अगर आपका कंसंट्रेशन इधर उधर चला गया, आपको लगेगा कि मैं कौन सी लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, कुछ समझ में नहीं आएगा, राइट। तो फोकस रख लेना, प्रेजेंटेशन खराब रहेगा बट मुद्दे की बात है। तो देखिए क्या आरोप है, देखिए तो ये है दोस्तों Vinod Adani, मतलब ADANI के बड़े भाई, ठीक है। सो इनकी एक कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, इतना भी समझ में आ गया। सो इस प्राइवेट कंपनी की एक यूनिट है, किधर है ये यूनिट? आपको मिलेगी सिंगापुर में। किधर है यूनिट है? अभी इतना तो समझ में आ गया कि Vinod Adani है, उनकी कंपनी है और उनकी कंपनी की एक यूनिट आपको सिंगापुर में देखने को मिल जाएगी। अभी सिंगापुर में जो ये यूनिट आपको देखने को मिल रही है, उस यूनिट ने लोन उठाया। यस, किसने? सिंगापुर वाली यूनिट ने लोन उठाया है। वो लोन कहाँ से उठाया है? तो दोस्तों वो लोन उठाया है रशिया की एक बैंक देखने को आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है, जिसका नाम है V T B. So V T B से उन्होंने यहाँ पे लोन उठाया है, ठीक है। उसी के साथ साथ ऑब्वियसली लोन उनको यहाँ पे मिल गया। एंड आप सभी लोगों को पता है कि ये जो वी टी बी बैंक है, रशिया की बैंक है, इतना बड़ा लोन ऐसे थोड़ी ना देगी। इतने बड़े जब भी ट्रांजैक्शन होते हैं, अरे हम लोग छोटा लोन लेते हैं, क्या माँगता है सामने बैंक को? यस, गारंटर चाहिए। गारंटी कौन ले रहा है? सो वी टी बी ने कहा कि कोई बात नहीं, हम आपको यहाँ पे लोन दे देते हैं, आपको चाहिए तो बस आप गारंटर लेकर आ जाओ। तो यहाँ पे जो Vinod Adani है, उनकी जो सिंगापुर की कंपनी है, राइट, तो उन्होंने कहा ठीक है हम लोग गारंटर लेके आते हैं। तो उन्होंने कितने गारंटर लाए? उन्होंने दो गारंटर लेके आए, ठीक है। उनके नाम क्या है वो भी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि उसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। तब तक आप बोल सकते हो ए ए करके एक गारंटर है एंड दूसरा डब्ल्यू डब्ल्यू करके एक गारंटर आपको देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों ये कहानी अभी तक तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। सो अभी एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या है वो अभी मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा। अभी Forbes के आर्टिकल के ऊपर अगर मैं जाता हूं तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि अभी मैंने आप लोगों को बोले हैं वही चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते होते हुए। सबसे पहले जो मैं हम, हम यहाँ पे बात करे थे कि Vinod Adani, उनकी जो सिंगापुर में जो कंपनी है, राइट, जिन्होंने लोन उठाया है उसका नाम ये है पिनेकल। सो आप देख सकते हैं Pinnacle enter into a loan agreement with the Russia state own VTB bank. ये तो अभी आप तक मैं बोल रहा था, आपको पता चल गया। देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अप्रैल 2021 में ये जो पिनेकल है, Vinod Adani की जो कंपनी है, उन्होंने 263 मिलियन डॉलर का लोन उठाया, लगभग लगभग रफली पकड़ लेना दो से ढाई हज़ार करोड़ का लोन उठाया, ठीक है। एंड 258 मिलियन डॉलर का लोन किसी को दिया, मतलब एक जगह से लोन उन्होंने उठाया और यही पैसा किसी को तो दिया है। अभी किसको दिया है आप देख सकते हैं कि उन्होंने Lent out 258 million dollar to an unnamed related party. अभी किसको दिया होगा, अभी इतने तो आप समझदार हो, अगर ये भी समझ में नहीं आ रहा है तो बहुत ही मुश्किल है फिर, राइट। सो किसी को तो उन्होंने मतलब एक जगह से पैसे लिया कि रशिया के बैंक को कि हमें लोन चाहिए करके, एंड ये एक्चुअल में लोन उन्होंने सामने वाले किसी तो रिलेटेड पार्टी को दिया है, उन्होंने नाम नहीं लिखा है उधर अननेम्ड है करके, ठीक है। हर किसी को पता चल गया होगा कि किसी को दिया है करके। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है देखिए कि रशिया ने जो यहाँ पे लोन दिया है रशिया के बैंक ने, तो उनको गारंटर चाहिए था ना, ये देखिए ये है वो अब Afroz Asia trade and investment limited, ये एक वो गारंटर हम लोग को देखने को मिला। एंड दूसरा डब्ल्यू डब्ल्यू जैसे मैंने बोला world wide emerging market holding limited, कौन है as a guarantor for the loan. So ये चीज़ हम लोग को देखने को मिले और ये चीज़ सिंगापुर में फाइल हो चुकी है, क्योंकि ये सिंगापुर की यूनिट है ना, तो ये फाइल यहाँ पे हो चुकी है। सो दोस्तों अल्टीमेटली यहाँ पे क्या हुआ है कि ये जो नाम आपको देखने को मिल रहे हैं ना, कहानी में ट्विस्ट क्या पता है, ये जो दो नाम गारंटर है ये कोई और नहीं है, ये ADANI के प्रमोटर्स है। यस दोस्तों, एंड यही से सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है कि ADANI के प्रमोटर के शेयर्स गिरवी रखे गए हैं, मतलब और शेयर्स गिरवी हैं उनके, एंड वो गिरवी रखे हुए शेयर्स डिस्क्लोज भी नहीं किए हैं, ये Forbes ने आरोप यहाँ पे लगाया है। एंड वो कौन-कौन से शेयर्स हैं वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। मतलब आपको समझा सीन क्या है कि जो परसेंटेज हम लोग बोल रहे हैं कि इतने बारह परसेंट है, रफली पकड़ लेते हैं कि ADANI की शेयर्स गिरवी है करके, नहीं, उससे ज़्यादा शेयर्स गिरवी है, जैसे कि Forbes यहाँ पे बोल रहा है, क्योंकि उन्होंने वो हिडन रखा है, उन्होंने दिखाया नहीं है। और यही चीज़ अभी मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा। बट उससे पहले ये देखिए, एक बार उस आर्टिकल के ऊपर हम लोग आ जाते हैं, अभी आपको पूरा समझ में यहाँ पे आ जाएगा कि यहाँ पे Forbes ने एग्जैक्टली क्या बोला है। तो आप देख सकते हैं Forbes is out with a major article. उनके पास एविडेंस ऐसा है कि ADANI के जो प्रमोटर के जो शेयर्स गिरवी रखे हैं वो हिडन है। ये एक पॉइंट समझ में आ गया आपको। देन आप देख सकते हैं, ये देखिए सेकंड पॉइंट, अब प्राइवेट Vinod Adani की जो कंपनी है, कंट्रोल सिंगापुर की जो यूनिट है, एंटिटी है, pledge Adani promoter stake for two forty million dollar in a loans from Russian bank. And उसी के साथ साथ इन सभी चीज़ का कोई भी डिस्क्लोजर इंडियन एक्सचेंज पे ADANI ग्रुप ने नहीं किया है, यह आरोप Forbes ने यहाँ पे लगाया है। अब ये कौन-कौन सी कंपनीज है, चलिए उनके ऊपर आ जाते हैं। पहली कंपनी है दोस्तों Adani enterprise. Yes, Adani enterprise में अगर आप जाओगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखोगे, प्रमोटर के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको ये कंपनीज के नाम देखेंगे। ये देखिए Afroz Asia trade and investment limited, कितना परसेंटेज देखने को मिल रहा है, 2.65। तो Forbes का ये आरोप है कि ये शेयर्स उनके पास है ही नहीं, ये तो गिरवी रखे हुए हैं। अभी कितना परसेंट गिरवी रखा है वो देखना पड़ेगा, अब वो डिस्क्लोज तो किया नहीं है बट पता नहीं। एंड देन सेकंड यही डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब world wide emerging market holding limited, ये भी 2.65 है। ये भी शेयर्स रशिया के बैंक को यहाँ पे एज अ गारंटर के फॉर्म में यहाँ पे गिरवी रखते हुए देखने को मिल रहा है। एंड प्रमोटर के शेयर्स गिरवी रखे हैं और कोई भी डिस्क्लोजर यहाँ पे नहीं हुआ है। और ऐसी एक कंपनी नहीं है, देन ADANI पावर भी है इसमें। ADANI पावर में भी अगर आप देखोगे, प्रमोटर होल्डिंग अगर आप चेक करोगे तो उसमें आपको ये सभी नाम देखने को मिल जाएंगे। ये देखिए ये वाला नाम, इसमें तो 6.88% स्टेक है। एंड डब्ल्यू डब्ल्यू की अगर हम लोग बात करें 5%, अगेन कह रहा हूँ कितना परसेंटेज गिरवी है रखा हुआ है किसी को भी नहीं पता है, अगर ये चेक करना पड़ेगा जिस प्रकार से आरोप लगा है। हम लोग जो देख रहे हैं अभी ये देखिए ADANI पावर का शेयर होल्डिंग पैटर्न है, कितना है 74% और प्रमोटर के पास है, आप देख सकते हैं। देखिए मैं ADANI पावर की ही बात कर रहा हूँ, थोड़ा नीचे आ जाता हूँ, ये देखिए तो हम कितना बोलते हैं कि 18.75% उन्होंने क्या किया है, 74 में से इतना शेयर यहाँ पे रखा है, इतना परसेंटेज हम लोग को फिलहाल तो गिरवी रखते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये जो डेटा है वो और भी यहाँ पे हायर लेवल का है, ये Forbes इनडायरेक्टली बोलने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। ये जो डेटा है वो क्लियर डेटा नहीं है, जो भी परसेंटेज आप देख रहे हो कि ADANI के शेयर इतने गिरवी है, उससे कई ज़्यादा गिरवी रखे हुए हैं। ये मुद्दा Forbes ने फिलहाल तो ये एलिगेशन ADANI ग्रुप एंड उनके भाई के ऊपर फिलहाल तो यहाँ पे लगाया है। नेक्स्ट कंपनी की बात करेंगे, सोने की चिड़िया ADANI ग्रुप की, ADANI पोर्ट। बट क्या कर सकते हैं अभी, ये भी जैसे मैंने आपको वो चेन का एग्जांपल दिया था, ये भी नीचे खींचा जाएगा इसी के चलते। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी सेम चीज़, अभी वो फॉर्मेलिटी रही, फटाफट ये देखिए नाम चेक कर सकते हैं, ये भी एक नाम यहाँ पे है। एंड उसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू किधर गया, ये देखिए वर्ल्ड वाइड। तो ये सारे शेयर्स जो प्रमोटर की होल्डिंग में देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ये उन्होंने गिरवी रखे हैं रशिया के पास, और कोई डिस्क्लोजर यहाँ पे नहीं है। ये परसेंटेज देखने को मिल रहा है, ये एक्चुअल नहीं है, इससे कई ज़्यादा शेयर्स गिरवी रखे हुए according to the Forbes. And Adani transmission की बात करें, ये तो लगातार नीचे ही जा रहा है, राइट। यहाँ पर भी अगर आप चेक करोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो ये देखिए नाम आपको देखने को मिल जाएगा सेम, राइट। अभी ये तो फॉर्मेलिटी यहाँ पे रह गई। एंड कितने शेयर्स गिरवी है, अगर आपको लग रहा है सर सिर्फ 4-5% ही गिरवी है, नहीं, ये डेटा इससे कई ज़्यादा है, जैसे कि Forbes ने यहाँ पे बोला है। एंड Hindenburg ने यही डेटा हम लोग को क्या किया है, Forbes का ट्वीट करके यहाँ पे वापस यहाँ पे बताया है। अभी ये देखना पड़ेगा कि मंडे के दिन इसके चलते क्या रिएक्शन बाजार में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। इसका इनडायरेक्टली दोस्तों इम्पैक्ट समझते हो आप क्या है, इनडायरेक्टली इम्पैक्ट ये है कि और ज़्यादा लोन ADANI ग्रुप ने यहाँ पे लिया है एंड उनके जो शेयर्स है किसी के पास प्लेज है। आपको पता है सबसे डेंजरस बात यही होती है कि अगर आपके शेयर्स किसी के पास गिरवी है, और जो मैंने आप लोगों को 100 का एग्जाम्पल दिया था कि 100 तक रहेगा, वो बैंक बताएगी आपको कि अगर वो 60 तक अगर आ गया, ठीक है, 60 के नीचे चला गया, तो ये गैप जो रहता है वो फिल कर दो, पैसा दे दो, या फिर कुछ और सिक्योरिटीज़ गिरवी कर दो, मतलब दे दो करके। एंड अगर ऐसा वो नहीं करते तो वो शेयर्स जो गिरवी है ना वो मार्केट में वो बेच सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली बैंक को थोड़ी ना खुद को घाटे में लेके जाना है या फिर खुद का एनपीए करवाना है, उनको भी तो अपने शेयर होल्डर को जवाब देना पड़ता है। सो ऐसे और कितने सारे हिडन कोई चीज़ें है भी नहीं है, तो ये भी किसी को अभी पता नहीं है, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। एंड आपको पता है शेयर मार्केट को क्वेश्चन मार्क, यस, अनसर्टेनिटी बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। और भी बहुत सारे खुलासे सामने आ सकते हैं, शायद से और भी कई चौंकाने वाली न्यूज़ सामने आ सकती है, बट ओवरऑल इससे रिलेटेड एक कंक्लूजन तो सामने आ जाता है कि एलिगेशंस उन्होंने लगाए, ये सच है या झूठ है, वी डोंट नो. बट इतने सारे आरोप अगर एक साथ यहाँ पे लिस्ट में यहाँ पे लग जाते हैं, राइट, तो आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि उस पर्टिकुलर ग्रुप में जाना और निवेश करना कितना ज़्यादा डेंजरस हो सकता है। सो जो बड़े इन्वेस्टर हैं उनको तो पता चल गया कि क्या करना है करके, ऑलरेडी जो बड़े इन्वेस्टर है वो तो एग्जिट ले रहे हैं, सिर्फ इमोशनल इन्वेस्टर जो अभी है वो यहाँ पे हम लोग को एंटर करते हुए देखने को मिलेंगे। एंड वो बहुत ही बुरी तरीके से, बहुत सारे लोग ट्रैप भी हो चुके हैं, राइट, खुद को समझाने की वो कोशिश करते हैं। और, और भी ऐसे बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर, भोले वाले रिटेल इन्वेस्टर इन चीज़ों में यहाँ पे हम लोग को अटकते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ दोस्तों कि ये जब तक सारी चीज़ें क्लियर नहीं होती है तब तक इनमें पैसा लगाना मतलब आप बहुत बड़ी रिस्क ले रहे हो। और ये जो डायलॉग रहता है ना, रिस्क है तो इश्क है भाई, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। वो शेयर मार्केट में ऐसे जो नियम है, जो आप ये रिस्क लेने की बात करते हो वो कैलकुलेटेड रिस्क होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि किधर भी जाके कुछ भी पैसा डाल दिया करके, राइट। तो ये भी पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। इमोशनली डिसीजंस नहीं लेने, मैं बार बार आपको बोल चुका हूँ कि कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, आम आदमी पार्टी हो, कोई भी हो, आपको पैसा देने कोई भी आने वाला नहीं है। आपको ही अपने पैसे को प्रोटेक्ट करना है एंड उसको ग्रो करना है। सो फाइनल डिसीजन तो आप ही करेगा, बट फिलहाल जो इतनी अनसर्टेनिटी बनी हुई है उस तूफान के बीच में रिटेल इन्वेस्टर ने खुद को संभाल कर रहना चाहिए, इतना तो मैं पहले से ही बता चुका हूँ। आगे हर किसी की अपनी अपनी मर्जी। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। एग्जैक्टली क्या माजरा है वो मैंने जितना हो सके आसान भाषा में डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ कवर किया है। तो वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। सो देख लेते हैं अभी मंडे के दिन यहाँ पे आगे क्या होता है। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।